क्लियर था वहां तक सभी को ठीक है तो लास्ट हम यहां पर थे हैं थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं देखो यह सब जो चीज़ है यह तो पर पहले डिसकस कर चुके है इसकोप वगेर है यह सब के बारे में तो इस पर जादा नहीं जाएंगे जस्ट अपनी स्किप कर देंगे थोड़ा समझ के इसको पी नहीं तीका लेकिन ठीक है तो एक एवरेज शेलरी यहां पर दी गई है पर इयर साइबर क्राइम डेली लाइक पिछले कुछ साल में पोस्ट कोवीड 600 परसेंट हाइक हुआ है इसमें ठीक है जिससे अपनको पढ़ता चलता है कि अगर जब साइबर क्राइम में ह कर दी होगी अब पहले था 395 मिलियन यूस डॉलर का इंडियन गवर्मेंट इस्पेंड कर दी ती जिसको 550 तक पिछले साल कर दिया गया अब देखो आप हम बात कर रहे थे साइबर लॉस के बारे में कि हमें साइबर लॉस पता होने चाहिए हर जगे के हर कंट्री के अलग- कुछ लॉस के नाम में आपको बता देता हूं दपेटेंट्स अमेंडमेंट एक ना 99 में आया था कि ट्रेड मार्क एक 99 में आया था और कॉपिराइट एक नाइंटें 57 में आया था यह तिनों जो लॉस है यह डिफाइन करते हैं अपने क्या चीज आपको परफॉर्म करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए डिटेल में अगर जानना है तो इस वेबसाइट में आप जा सकते हो आईपेंडिया.nice.in बहुत डिटेल मिलेगा फिर एक आईटी एक्ट है हमारे पास इन्फोर्मेशन टेकनोलोजी एक्ट जो मेती की यह वेबसाइट है यहाँ पर आप आपको देखने को मिलेगा तो अगर आप चाहते हो एक्स्प्लोर करना लाइक इंडियन साइबर लॉस हो तो आप यहाँ जाके एक्स्प्लोर कर सकते हैं सौर्ट में तो मैं आपको इतना बता देता हूं कि रिटन में परमिसन लेकर हमें काम करना है वह एक्टिवेटी नही लेकर आया हूं सिस्टम कल से लाना चालू लेकर आना और आप बात कर लेते हैं लिनक्स के बारे में ठीक है लिनक्स का एक ओवर्विव लेंगे और फिर लिनक्स मसिन को सेट अप करेंगे और अपनी लेब सेट अप करके फिर अपन आगे वाला जो अपना पार्ट रहेगा उसके तरफ practical के तरफ move कर जाएंगे तो ethical linking के अंदर हमने मतलब यह देखा है कि Linux का बहुत जादा यूज लिया जाता है क्यों यूज लिया जाता है कि पीछे भी reason होगे डेफिनेटली तो Linux का क्यों यूज कर रहे है हम Ubuntu का यूज क्यों नहीं कर रहे हैं वो भी तो Linux है तो बहुत इतना सा फर्क है कि Ubuntu जो है उसके अंदर हमें नहीं स्टोल्ड परयंगे मुझे करने पड़ेंगे काली की अंदर क्योंकि ये Weak han centric operating system है तो इसके अंदर आपको लिनक्स का क्यों यूज लिया जा रहा है फिर फाइल सिस्टम समझेंगे लिनक्स का जो कि काफी इंपोर्टेंट है तो फाइल सिस्टम का मतलब क्या होता है डाइरेक्टरी का इस्ट्रक्चर जाशा हम अमारे विंडोस के दीस PC वाला जो उपन करते हैं तो हमें C drive देखने को मिलती है D drive देखने को मिलती है C drive के अंदर एक structure होता है Windows नाम का यूजर्स नाम का तो एक प्रॉपर structure होता है Android के अंदर देखोगे तो उसके अंदर भी आपको देखने को मिलेगा DCIE में Android इस टाइप से रहता है तो हम Linux का भी file system समझेंगे और फिर basic Linux command को देखेंगे कौन-कौन सी basic like ऐसी कौन-कौन सी command है जो हमें पता होनी चाहिए जो हमें Linux को चलाने में मदद करेगी बात करते हैं Linux की कि what is Linux तो Linux एक open source operating system है operating system तो क्या होता है पता है आप लोगोगो open source का मतलब क्या हुआ free available होता है और अच्छा देखो अपन समझते है कि कोई भी software company अरने कैसे करती है ठीक है बात करें अगर Microsoft की तो वो अपनी earning कैसे करती है Windows से ठीक है उसने क्या किया उसने एक operating system बनाया एक software है ठीक है उस software को क्या किया उसने बनाने के बाद commercial purpose के लिए लोग उसका license को purchase करते हैं या उस software को purchase करेंगे और जब तक वो valid रहेगा तब तक यूज करेंगे अब open source को समझ लेते हैं open source का मतलब होता है देखो दो word से मिलके बनाया बहला है open दूसरा है source ठीक है अब जब windows लोगों का available होता है ठीक है तो क्या कर सकते हैं वो उस उस चीज को use कर सकते हैं जैसा वो बना हुआ है ना वो ऐसा ही use कर सकते हैं जो उसके अंदर का जो code रहता है source code जो रहता है वो किसी को available नहीं कराया जाता क्या कराया जाता है नहीं कराया जाता open source को अगर अपन तोड़े invert को एक तो हो गया open open मतलब सभी लोगों के लिए available है दूसरा हो गया source source का मतलब source code ठीक है यानि कि एक ऐसा software जिसका code जिसका पूरा का पूरा code openly available है सभी लोगों के लिए use करने के लिए customization करने के लिए modification करने के लिए और आगे उसे अगर वो like upgrade करके अगर आगे बाटना चाहते है तो उस चीज़ के लिए यानि कि हमें license purchase नहीं करना होता है हमें license purchase नहीं करना होता है clear open source android भी open source operating system है गूगल ने बनाये ज़रूर था लेकिन फिर उसने open source कर दिया तो कोई भी android के अंदर अपने modifications कर सकता है अपग्रेडेशन कर सकता है अब देखो जो चीज़े open source होती है इसे जब यह चीज open है पूरी इसके लिए तो इस पर कोई ऐसा नहीं होता है कि कोई एक वर्क करता है इसके पर पूरी community वर्क करती है जैसे github पर आपने दिखा हुआ github पर प्रोग्राम से लोग software बना के डाल लेते हैं तो वहाँ पर जो भी चाहे updates कर सकता है तो उसे क्या करता community चलाती है अगर Microsoft की बात करे तो जिन लोगों ने Windows operating system को बनाया होगा या बना र हाँ हजार होंगे पाँच हजार होंगे मान लेते हैं पाँच हजार लोग होंगे तो यहां पे हमने यह तो समझा कि Linux जो एक open source operating system है और जो चीज़े open source होती ही वो free to use होती है तो Linux की सबसे खास बात भी है कि यह free to use है बाकी operating system की तरह आपको pay नहीं करना पड़ता है तीसरी बात यह है कि क्योंकि यह open source है इसका source code available है तो यह modify करने के लिए भी open है यानि कि अगर मैंने बनाया काली को आज बना के लोगों ने upload किया है काली के website available है आपको अगर आती है प्रोग्रामिंग आती है आप अगर उसके ना changes करना चाहते है आप अपने हिसाब से changes करो और एक नया operating system बना लो ना काली वाले को इससे इसू होगा ना किसी third person को इसू होगा क्यों क्योंकि यह open source है अभी किस पर बेस्ट है यह बेस्ट है लीनक्स करनल पर करनल क्या होता है करनल क्या होता है गाइस नहीं पता है अच्छा नहीं नहीं इसका नाम लीनक्स करवल करनल नहीं है करनल करनल एक intermediate की तरह काम करता है याने कि आपके device का hardware और software दोनों के बीच में integration हो पाए चीज़ें अच्छे से काम करें वहां पर करनल मदद करता है जैसे कि for example आपने software से आपने volume को full कर दिया hardware में भी वह चीज़ होनी चाहिए volume full होनी चाहिए आपने अगर software में camera on किया तो hardware में camera on पर बेस्ट है तो नहीं नहीं हर operating system में आपको kernel देखने को मिलेगा जो Linux operating system में इसका जो करना ले इसका नाम में Linux करना ले ठीक है first time यह आया था जो Linux operating system 1991 में September 7 को launch हुआ था जिस person नहीं से बनाया था जो कि आपका question है उसका नाम था Linux Torvalds तो उसी के नाम पे Linux इसका नाम रखा गया अब देखो कोई भी software है तो कोई ना कोई तो इससे support देता Windows जिसने बनाया होगा जिन लोगों ने जो टीम वर्क कर रहेगी उसके अंदर 5000 लोग होंगे ज्यादा ज्यादा 5000 होंगे 10,000 में मान लेता होंगे बहुत सारे लोग है वो क्या कर रहे है Windows operating system को और बहतर बनाने में contribute कर रहे है Linux में कौन contribute कर रहे है Community कर रहे है Community मतलब developer, programmer, hacker, coders ये सबी लोग Linux की एक proper community बनी होई है आज का टाइम में community ही इसे चला रहे है support इसका दे रहे है अलग-अलग Linux के software community बनाती है Linux के जो भी programmer, developer, coders अगेरा है इनहीं लोग इस पर काम कर रहे हैं आकर bug testing ये सब जो चीज़े ये भी community कर रहेती है मुझे एक बात बताओ, community में कितने लोग होंगे millions हो सकते हैं बिल्कुल millions होंगे तो अगर देखा जाए तो anyhow कुछ भी कर लो आप जो 5000 लोग के comparison में और एक तरफ है एक million लोग एक million से ज्यादा की भी होगी community तो कौन सा operating system ज्यादा better work कर पाएगा कौन सा ज्यादा enhance हो पाएगा million वाला ज्यादा लोगे टेस्ट करने को ज्यादा लोगे उसके अंदर सुधार करने के लिए तो यह Linux के यह हमारा Linux है ठीक है तो जस्ट इसकी बारे में एक overview हो था कि Linux हाकी रहे क्या एक open source operating system है Linux Torvalds ने बनाया था आज के टाइम में लेकिन इसे community चला रही है community इसका enhancement कर रही है और based on यह Linux kernel पर है ठीक है अब बात कर लेते हैं आगे बढ़े आगे बढ़ते हैं cool features of Linux Linux के कुछ features के बारे में features क्या होता है function ऐसे कौन से features है कि हम Linux को use कर रहे हैं देखो एक बात तो सीजी साफ है कि Linux हम इसलिए सीख रहे हैं क्योंकि 90% servers, web servers Linux operating system पर चलते हैं Windows के server भी चलते हैं ऐसा नहीं कि Windows के नहीं चलते हैं लेकिन maximum Linux के चलते हैं इसलिए हम Linux सीख रहे हैं लेकिन वो server वाले भी Linux को क्यों use कर रहे हैं इसके पीछे भी तो कुछ reason होगा वो reason क्या होगा Linux की ऐसी क्या खास बात है कि Linux को use करा जा रहा है तो हम compare करेंगे Linux को बाकि operating system से तो पहली बात अपने यह करते हैं कि Linux के पास है multi user capability यानि कि इसके अंदर आप multiple users create कर सकते हो Windows में कर सकते हो कर सकते हैं हाँ बिल्गुल कर सकते हैं आप admin accounts में जाना administrative accounts में वहाँ पर जाके नए account create कर देना तो multiple accounts आप उसके अंदर भी चला सकते हैं हाँ देखो storage data सेम जरूर होगा नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ देखो multiple users कहने का मतलब यह है कि आप एक से ज्यादा user account वहाँ पर create कर सकते हो ठीक है और user accounts उसका मतलब यह है कि कुछ चीजियों के आप restriction लगा सकते हैं अपनी personal files की ठीक है तो कोई नहीं बात नहीं है कि multi user है सब operating system में आपको multi user capability मिल जाती है आज के time में android में भी मिल जाती है parallel space का नाम सुना होगा आप लोग ने इसके बाद है multitasking यानि कि एक time में एक से ज्यादा processes या software को run कराने की ताकत यह है हमारे windows के पास है कोई नहीं बात नहीं है आप चाहो तो आप internet चलाते चलाते ब्राउजर चलाते चलाते सॉंग भी play कर लोगे कोई तीसरी activity भी चालो कर लोगे गेम भी खेल लोगे लेकिन जो तीसरा point है portability यह आपको windows में नहीं मिलेगी यह आपको mac में नहीं मिलेग portability मतलब क्या portability मतलब portable होना flexible होना कहीं पर भी adjust हो ठीक है example देता हूँ अभी हम इसे चला रहे हैं computer के अंदर आप चाहो तो इसे mobile में चला लो आप चाहो तो इसे tablet में चला लो आप चाहो तो इसे raspberry by में चला लो raspberry by पता है चोटा सा computer होता है तो यह सब जगे पर portable है आप इसको अलग-अलग devices में चला सकते हो विंडोस की तरह नहीं है कि आपको just computer में ही चलेगा clear है तो यह इसकी बहुत खास बात है इसके बाद आता है security यह भी बहुत अच्छा point है Linux का कि Linux जादा secure होता है बाकी operating system के comparison मे ऐसा क्यों होता है इस चीश को अपन discuss करेंगे धीरे धीरे अभी थोड़ा सा लेकिन एक overview जरूर ले लेते है secure क्यों है secure इसलिए है क्योंकि multiple reasons है इसके पीछे पहला reason तो यह है कि Linux आपको by default by default एक normal या फिर guest user रखता है यह ना guest user का मतलब normal user का मतलब एक ऐसा user जिसके पास activity perform करने की permission नहीं होती है वो limited चीज़े कर सकता है तो जब आप Linux को जैसे ही आप Linux system को on करोगे तो उसके अंदर आप जो user बनोगे वह आप एक normal user बनोगे और system के साथ कुछ भी करने की जो power होती है वो उसके पास होती है administrator user के पास होती है super user भी बोल सकते हैं उसे root user भी बोल सकते हैं उसे उसके पास होती है तो यह हमें by default एक normal user बनाता है तो कुछ activities हम perform नहीं कर सकते हैं जब तक हम super user ना हो ठीक है इसका मतलब यह भी हुआ कि अगर कि इसी third person ने मेरे system का access ले लिया तो वह भी limited activity perform कर पाएगा ठीक है तो यह एक reason हो गया Linux का securities की क्यों अच्छी है और बात करते हैं और क्यों securities की अच्छी है एक तो हमने अभी देखी user की user का हमने देख लिया root user और normal user इसके बाद इसको हर चीज में file permissions की requirement रहती है जैसे कि windows में क्या होता है हमने file को software download किया चला लिया run कर लिया ठीक है software download किया कोई भी file download करी उसका नभी modification कर दिया save कर दिया Linux में आप यह चीज नहीं कर पाऊ गया ठीक है, permission वैसे तिन टाइप की होती है, एक होती है read की permission, एक होती है write की permission, और तिसरी होती है execute की permission, यह तीनों words clear है, क्या होते है, read मतलब file को पढ़ना, file के अंदर का content देखना, write मतलब file के अंदर changes perform करना, modification करना, execute मतलब run कराना, file को run करना, तो Linux के अंदर क्या होता है, by default अगर आप कोई भी file को download करोगे, कोई भी file आपने बनाई, तो by default शीरा आपके बस read की permission रहेगी, आप उसके अंदर changes भी perform नहीं कर सकते, आप उस program को run भी नहीं करा सकते, कब तक, जब तक आप उसे, आपके end से permission उसे provide ना करो, और permission provide कों करेगा, root user, तो इस तरीके से Linux की security अच्छी है, यह कुछ reasons हो गए, छोटे-छोटे reasons है, जो की बहुत ज़ादा impact डालते हैं, कि लोग Linux को use क्यों करते हैं, ठीक है, बात करें, servers वगेरे की बात करें, या फिर, जो tech giants वगेरे, companies वगेरे होती है, उन लोग क्यों use करते हैं, ठीक है, त आपकी security नहीं बन जाती है, यहाँ पर भी कुछ चीज़े हैं, जिनसे फर्क पड़ता है, तीसरी चीज़ यह है, कि Linux में आप auto run नहीं करा सकते हैं, auto run का मतलब क्या होता है, automatically अपने आप चलना है, तो जैसे कोई malware है, malware mostly क्या होते है, auto run हो जाते, system on होता है, वो चालू हो ज होते हैं, maximum चीज़ों हो, ठीक है, auto run ऐसे normally नहीं होता है, तो होगा क्या, अगर malware आपके system में आ भी गया, तो वो execute, self execute नहीं हो पाएगा, जैसे हम बात करें, worms की, worms एक टाइप का malware है, जो system की resources खाता है, CPU को consume करेगा, memory को consume करेगा, system को slow कर देगा, system को crash करा देगा, worm की खासी यह है, कि यह auto run हो जाता है, जैसे आपका virus जो होता है, उसे execute करने की ज़रोत पड़ती है, यह आगे का part था, malware का, बता रहा हूँ अभी, virus और worm की बीच में basic difference ही होता है, कि virus आपको run करना पड़ता है, कैसे, आप उसे एक बार execute करवाओगे, उसके बाद वो activate होग worm को activate होने की ज़रोत नहीं, आपके system में आया है, वो काम करना चालू कर देदा, run कराने की ज़रोत नहीं पड़ती है, तो यह जो auto run वाले feature रहते हैं यह Linux में नहीं रहते है, जिससे कि हमारा system थोड़ा और secure हो जाता है, इसके बाद बात करें, live cd, live usb, यह क्या है, USB से चला सकते हैं, plug and play, यही चीज़ बोलते हैं कि plug करो और play करो, Windows को अगर आपको चलाना है, Mac को आपको चलाना है, तो आपको पहले उस operating system को install करना पड़ेगा, बेना install करना नहीं चलेगा, Linux का case में इसा नहीं है, आप एक pen drive लो, उस pen drive के अंदर Linux को boot कर लो, और इसमें मानलो Windows चल रहा हुआ, यह आपके दोस्त का system है, अब आपको दोस्त का Windows निकाल के तो नहीं करोगे, मानलो आपको urgent है, किसी भी type के कोई भी situation आ सकती है, आपको Linux चलाना है, तो ऐसा तो नहीं है, आपके पास system ना हो, किसी दूसरे का system होगा ता आपको system को format करोग यह लिनक्स इंस्टाल करोगा है, क्या यह feasible तरीका है, नहीं है, बस एक pen drive को bootable करके रख लो, लिनक्स की bootable, उस pen drive को लगाओ, और system को boot कर लो, लिनक्स वहीं से आपके system में चलने लगेगा, Windows को कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, सेम आप CD में भी कर सकते हो, सेम USB में भी कर सकते हो, यानि कि pen drive में भी कर सकते हो, तो इसका बहुत अच्छा feature है, इसके बाद बात करते हैं, graphical user interface, इस point पर आने के पहले, हम यह जानते हैं, कि लोग Windows को क्यों use करते हैं, जैसे कि हम जो normal users हैं, एक बार के लिए company को हटा देते ह हैं, बात करें हमारे school की, बात करें हमारे colleges की, बात करें even normal user आप purchase करोगे system को, तो साथ में Windows मिलता है, maximum user अगर आपको देखोगे, normal people में, तो आपको Windows की मिलता है, ऐसा क्यों है? UI, user friendly है, आपको ज़्यादा दिक्कते नहीं आती है, आपको एक interface मिलते हैं, ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, जिसको देखके icons अगरे रहते हैं, जिसको आप समझ पाते हैं, cross का दिया है, तो cut कर दिये, ये सब चीजे, तो starting में जब Linux आया था तब इसके पास कोई भी graphical interface नहीं था, आज के time में है, पहले नहीं था, जब आया था, सिर्फ command line पर वर्ग करता था, वो ये boring से line दिखती थी, तो जब वो line आती थी थी ना, तो लोगों वो friendly नहीं लगता था, complicated लगता था, फिर Windows आया, Windows ने क्या किया, अपने interface launch किया, तो लोगों का लगा रहे, ये बड़ा आसाने चलाना, तो लोगों ने use करना चालू कर दिया, और फिर क्या हुआ, used to हो गई, जो public है, उसका used to हो गई, Linux है ज़रूर बढ़ी है, Windows से, लेकिन तब भी Windows का use normal लोगों की बीच में, ज़्यादा किया जाता है, इस सिर्फ interface की बचिस है, तो ये drawback था Linux का, starting के point पे, लेकिन आज का time में Linux में भी आपको graphical interface देखने को मिलता है, जिसे हमारे काली में भी आपको देखोगे, तो graphics से देखने को मिलते है, icon से देखने को मिलेंगे, folder से देखने को मिलेंगे, बीना command line के भी आप चला सकते हो, कुछ और beta IP आपको Linux के distribution मिलेंगे, जिनका interface Windows से अब बढ़िया है, इसके बाद बात करते हैं, application का support, इसका मतलब है, applications क्या होती है, कल हमने discuss करा था, इस पार्ट के, नहीं, जो software operating system के अंदर चलते हैं, उन्हें हम application से गोलते हैं, अब windows के अंदर हमें applications की जुरत पढ़ती है, कुछ applications के नाम बता पाएंगे, नोटपेट, Microsoft Office, Paint, और भी अगर आपन देखे तो Photoshop, तो अलग-अलग टाइप के आपको software से देखने को मिलते हैं, बहुत सारे software से आपको purchase भी करने पड़ते हैं, ठीक है, और हम लोग correct version भी यूज़ कर लेते हैं, उस चीज़ का, तो Linux के पास wide range of application support है, यानि कि बहुत बड इसके पास application support है, बहुत सारे applications इसके community के तरफ से आपको मिलेंगे, हर एक software का alternative आपको Linux से मिलेगा, फिर चाहे वो Photoshop हो, कोई video editor हो, कोई audio editor हो, है न, audacity type का, या फिर कोई notepad type का कोई editor हो, Microsoft Office type का कोई tools हो, Excel sheet वाला कोई tool हो, हर एक software आपको Linux के अंदर मिलेगा, आप और सब free है क्यों free है, क्योंकि Linux है, open source operating system है, तो हर चीज़ आपको यहाँ पर free मिलने वाली है, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही alternative आपको मिलेगा, आपको कई 100 alternative मिल जाएंगे, एक software के, आप ढूणने एक जाओगे और आपको 100 मिल जाएंगे, विंडोस में ऐसा होता है क्या, limited choices होती है यहाँ पर अपने पास choices की अपने पास problem नहीं आती है, हमारे पास बहुत सारे options एवलेबल रहते हैं applications के, इसलिए यहाँ पर लिखाए application support इसका काफी अच्छा है, और जब इतनी बड़ी community है, तो obvious ही बात है कि application support तो अच्छा होगा ही, और अगर आपनी इस चीज़ के रहेते हैं, इसके बात बात करते हैं file system की, file system मतलब जो हम file structure की बात कर रहेते हैं, अब file system के ख़व बात क्या है, Linux में, कि Linux, देखो पहले तो अपन इसके पहले कुछ चीज़ों को समझ लेते है, file format, file format से क्या समझते हूँ, file format, word सुनाएं, इसका मतलब होता है file type, file किस type की है, dot mp3 है, dot jpg है, मतलब अगर images की बात करे, dot jpg देखने को मिलेगा, dot png देखने को मिलेगा, dot gif देखने को मिलेगा, audio की बात करे, dot mp3 देखने को मिलेगा, dot wave देखने को मिलेगा, video की बात करे, mp4, flv, avi, यह सब क्या है, एक्स्टेंशन है अगर हम पुछते हैं कि कौन से फॉर्मेट में आपको चीज़े चाहिए तो आप बताते हों कि मुझे इस फॉर्मेट में चाहिए ठीक है डॉट पीडीएफ यह फाइल का फॉर्मेट है यह जो डॉट पीडीएफ डॉट यहां डॉट पी जेपीजी लगे जोकिया है कभी जो नहीं किया वहागा तो चेक करना आठ जाके जक है टॉट एक्टेंशन है इसको हमारे विंडोज और मैक समझते मैक के अंदर गुसरा एक्स्टेंशन मिलेग आपको इन एक्सेन्सन को देखके आपका जो operating system है वो समझता है कि file को उन से type की है और उस प्रकार से वो activity perform करता है जैसे कि मानलो कोई photo है तो double click किया तो open कर देगा कोई software है .exe देखेगा तूसे run करा देगा तो क्या कर रहा है file के extension को देखके activity को perform कर रहा है Linux ऐसा नहीं करता है Linux क्या करता है Linux को कोई मतलब नहीं extension से Linux हर एक entity को as an file treat करता है उसके लिए एक software भी file है एक image भी file है एक document भी file है सभी चूज उसके लिए file है तो उसे बिलकुल फर्क नहीं पड़ता है कि extension क्या है आप extension x of y z रख लो आप आपके नाम का extension रख लो आप extension उसका wscube रख दो अगर आपने extension wscube अगर रख दिया किसी file का तो windows बोलेगा can't identify the program can't find a software for this program आप .wscube का बना लो इसके अंदर linux के अंदर को file चलेगी वो बराबर चलेगी बराबर open होगी तो यह as an file treat करता है क्योंकि यह as an file treat करता है सभी चीज़ों को तो यह जो malware होंगा है यानि कि जो हमारे malicious programs होते है वाइरस होते है उसे भी as an file प्रेक्टिकल हम आगे करेंगे जब हम बाइपास करना सिखेंगे विंडोस operating system को तब मैं आपको live bootable कैसे करते हैं यह भी सिखा हुआ और अपन live चला कर भी देखेंगे ठीक है अच्छा लाइव usb के एक और खास बात ही है कि मानलो आपके system की configuration कम है मानले के दो जी भी रहे में चार जी भी रहे में चार जी भी रहे में तो आप दो ऑपरेटिंग की और नहीक कि और यह से कुछ निकल करा सकते हैं यार्य के माओ मिये खेट सुन स्कुन अधी को कि तुन अडन क्याए है बाल जल एक पर ठाटब करना खार है आया जो जो यह पूरे पार्ट क्लियर है कोई भी पॉइंट में डाउट है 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 कि चीज़े समझ में आ रही है आगे बढ़ते हैं अब फाइल सिस्टम समझ लेते हैं लीनक्स का याने कि बढ़ते हैं इसके बारे मां जानेंगे और उनों फोल्डर के इंदर क्या होता है इस पार्ट को जानेंगे अब देको लिनक्स के अंदर हम मसीन इंस्ट्राल करके मैं आपको दिखाऊंगा तो बहुत सारे folder दिखेंगे सभी folder के बारे में जानना भी जरूरी नहीं यह कुछ important folder से जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए वो folders की list यहां पर दी गई है एक से मैं आपको बता देता हूं कि यह folders में होता क्या है और आपको पत होना चाहिए कि कौन से folder में कौन सी चीज़े रखी रहती है तो सबसे पहले हमारा folder आता है देखो यह जो लगाए ना स्लेस से हम यह बताते हैं कि हम लोकेशन देने वाले ठीक है तो पहला folder है बिन का फूल फॉर्म है बाइनरीज का मतलब है बाइनरीज बाइनरीज क्या हो user if S. ध्यक्स कर लो यहाँ पे ना बाइनरीज लिखा हुआ है ना बाइनरी लेंग्वेज लिखा हूँआ है बाइनरीज का मतलब होता है चोटे-चोटे प्रोग्राम्स है चोटे-चोटे शूट meaning जो बाइनरी डीजिट से बने हो आग है या बाइनरी लेंगज बेर से बने हो, होते हैं जैसे कि LAS CD MV ये करते क्या हैं जो कि एक system को चलाने में मदद करते हैं जैसे file को open करना file को close करना file को copy करना file को move करना इसका भी तो होगा code तो होगा छोटा सा code तो होगा बिल्कुल तब ही तो यह functionality कर रहे हैं तो यह हमें यहां पर देखने को मिलते हैं तो अगर आपने विन फोल्डर को डिलीट कर दिया तो आपका system खतम ठीक है उसके बाद आएगा sbin sbin का मतलब है system binaries ठीक है अब binaries तो देख ली थे आपना system binaries क्या है system system binaries मतलब system के programs ऐसे प्रोग्राम जो system की working में help कर रहे हैं ठीक है जैसे कि system control इसको system control बोलते हैं makefs fd इन चीज़ों को आगे चलके जाने हैं तो sbin के अंदर मुझे देखने को मिलेंगा system system programs फिर आती है ETC नाम के folder ETC folder के अंदर हमें मिलती है configuration configuration क्या होता है कल साथ हमने discuss किया configuration मतलब settings तो अगर मुझे कोई भी tool की setting करनी है देख अभी आपको समझ में आएगा कि क्यों है अपने folder के बारे में पढ़ रहे है कोई tool आपने settings करनी है उसकी configuration करनी है तो आपको ETC folder में जाना पड़ेगा इसलिए हम भी folder के बारे में पढ़ रहे है तो configuration file आपको ETC के अंदर देखने को मिलेगी फिर आता है temp इसके बलिए तो बताने की ज़रत ने टेंपरररी फाइल फिर देखो एक folder आता है यूजर बीन यूजर फोल्डर के अंदर एक बीन नामका folder होता है यह वाला बीन नहीं है यह दूसरा यूजर के अंदर यूजर के अंदर मुझे कुनसी अप्लीकेशन प्रिस्टॉलड अप्लीकेशन यानि के बात ओ रही है यहां अब जब आप लीनुक्स और आपन करोगे तो कोई भी स्कनिका अपन करलो नेट्वर्क सकेनिंग के टूल उपन करलो जो पहले वो आपको यूजर बीन के अंदर मिलेगा ठीक है अब वही software जो यूजर बीन में है यानि कि वही pre-installed software की कुछ support files होती है कुछ dependencies होती है जो software को मदद करती है extra functionality में ठीक है तो वो जो चीजे है वो हमें देखने को मिलती है user share के अंदर जो यूजर बीन के अंदर जो प्रोग्राम्स थे हैं वही प्रोग्राम्स की सपोर्ट फाइल्स यानि कि वो जो सॉफ्ट्वेर है उसको एक्स्ट्रा अब हमने बात करी थी कि Linux के अंदर multiple users आप बना सकते हो ठीक है तो जब भी आपको यूजर क्रियेट करोगे जितने भी यूजर क्रियेट करो वह आपको होम डायरिक्टरी के अंदर मिलेगा एक होम नम का फोल्डर होगा ठीक है और होम नम के फोल्डर के अंदर आपको अलग- तो काली नम का मिलेगा एक user बनाए आपने मैंक का नाम नम को उल्डर मिलेगा एक user बनाए आपने इसरे आपल भी दिया है गया है home के अंदर wskipt है, तो wskipt है क्या है? एक guest user है, एक normal user है, और, एक root नाम का folder होता है, root folder के अंदर मुझे home directory, मुझे आपको ये चीज़े याद होनी चाहिए कि कौन से फोल्डर में कौन सी चीज़े एवलेबल होती है और फिर जब अपन मसीन को इंस्टॉल करेंगे तो आपको क्या करना है उन फोल्डर में जाके देखना है कि वहाँ पर ये फाइव सच में एवलेबल है या फिर नहीं है अच्छा यहां पर है कोई जिसना लेब सेट अप कर रखी है काली को डाउनलोड इंस्टॉल करके रखाए को हुआ जाई को हुए वे पिटी गेट डिस्ट अपग्रेड एक अधिक लेकिन अप्डेट मत करना इसलिए मत करना जब अभी अब कोई नया अप्डेइट आता है न तो कोई नों कोई अच्छा पुराने अच्छे टूल से हुल निकाल देता ज़रूरत नहीं कि मेन डिस्ट्रिब्यूशन को अपडेट करो लेकिन अगर आप करना चाहते हों तो कमार्ड में लिख देता हूं एपीटि गेट डिस्ट अपग्रेड जिस्ट डिस्ट्रिब्यूशन अपडेट हुजा है कि यूजर बीन के अंदर प्रिंस्टॉल्ड सॉफ्ट्वेर्स होते है जैसे कि एन मैप एपीटी एयर मॉन एंजी एयर क्रेक एंजी मेटा इस्टॉइट हां निक्टो तो जो भी सॉफ्ट्वेर आपको प्रिंस्टॉल्ड मिलते हैं जैसे कि अगर हम विंडोस की बात करें तो हमें पेंट वाला सॉफ्टर पहले से मिलता है नोटबेड पहले से मिलता है तो लिनक्स के कोटा फाइल से मुझे यूजर सेयर के अंदर देखने को मिलती है हो गया नोट अचा रिवीजन कर रहे हो डेली नेटवर्किंग वाला पार्ट याद है देखने हैं वीडियो से पढ़ना है पोड़ियो तो इसलिए है कि अचा आई नही दें तो वीडियो देखके नोट तो बना ले न साथ ही साथ ठीक है क्योंकि देखो जब आपको रिवीजन करना होगा ना तो एक गंटे की आप ख्लास देख पाओ ऐसा पॉसिबल नहीं तो possible नहीं हो पाएगा कि एक गंटे की class आप देखो 10 classes होगे तो 10 गंटे आपके बेस्ट हो जाएंगे और आप उसा forward भी नहीं कर पाओगे हो सकता है को important चीज मिस हो जाए तो इसलिए notes बना के रखना और daily basis पर notes को पलटते हैं तो एक time बाद ऐसा होगा कि आपके बस page पलटत ठीक है अब देखो एक command होती है help नाम की जो क्या करती है आपको बताती है कि basic command के use क्या है ठीक है Linux का कोई भी command है आपको पता नहीं है कि वो command क्या काम करता है तो आप help लिख सकते हो उस command का नाम जो भी command है उस command का नाम और उसके साथ में help लिख सकते हो तो यह आपको help open करके देगा ठीक है आगे बढ़ते हैं तो आता है मेन कमांड ठीक है मेन का मतलब क्या है मेन का मतलब है मैनुवल मैनुवल क्या होती है कभी देखी है मैनुवल जब भी आपको इलेक्ट्रोनिक आइटम को पर्चेस करके लाओगा न तो उसके साथ एक छोट इसी बुक मिलती है यूजर गाइड जिसके अंदर step by step instructions रहते हैं कि वो कैसे काम करना है कैसी चीजों को उसे चलाना है जिसको हम मैनुवल बोलते हैं उसी प्रकार से Linux के अंदर भी हमें मैनुवल प्रोवाइड कर आई जाती है आपको अगर नहीं पता है कि किसी software को कैसे चलाना है किसी command का क्या यूज है तो आप उसकी मैनुवल पोपन कर सकते हों तो मैनुवल के अंदर आपको बहुत ज्यादा डिटेल में पता चलेगा कि वो software की वर्किंग कैसे होगी और उसके साथ कौनकोर से कमांड यूज करे जा सकते हैं तो आपको वह इतना करना होता है आपको लिखना होता है मेन है ना और उस कमांड का नाम कमांड का नाम या फिर हो software का नाम ठीक है तो यह आपको फुरी मैनुवल ओपन करके दे देगा वही जिस लिखी है फिर आता है लस का मतलब होता है लिस्ट लिस्ट क्या करता है आप जिस भी लोकेशन पे हो वहाँ पे जो भी फाइल्स और फोल्डर से अगर आपको आपको देखने है कि कौन-कौन से फाइल्स फोल्डर है तो आप लस्ट कमांड का यूज करते हूं प्रेक्टिकल अपन इस पार्ट को करके देखेंगे अभी जसका मैं बता रहा हूं और आप लोग इसे नोट करते हूँ जाओ चलो मेरे साथ ठीक है क्या मतलब होता है चेंज डि इरेक्टरि क्योंकि तो अब को अगर आपको एक फॉल्डर से दूसरे फोल्डर में जाना है तो आप इस कमांड का यूज पाइज करो रहे चेंज करने के लिए मान लो मुझे फोल्डर में जाना है तो मैं क्या लिकूंगा में लिकूंगा cd-home अगर आप किसी दूसरी लोकेशन में हो तो cd-home और अगर आप उस लोकेशन पर हो कि वहां पे home folder available है तो c4cd home इसके बाद आता है pwd ठीक है आप देखो जब हम pwd का मतलब होता है print working directory यह क्या करेगा यह आपकी current location आपको दिखाता है अब जब आप command line चला रहे होते हैं तो आपको पता नहीं चलता ही कि आप कौन से folder के अंदर हो आपकी current location क्या है तो अगर आपको देखना है कि current location क्या है तो आप pwd लिखोगे तो आपकी current location print करके वो दे देगा for example home के अंदर काली के अंदर downloads नाम के folder में हो तो आपको पूरा location print करके देगा इसलिए आप है कि print working directory जिफ directory में वर्क कर रहा हूं उसकी location print करके अच्छाइब कर दो आपकी होना तो है किस्थाइब और आपक 수가 है वेगाइब आपने कर लिया नोट आपने कर लिया नोट बढ़ते हैं कुछ और कमांड को भी समझते हूँ चलना जैसे जैसे एक्सप्लें कर रहा हूँ नोट करते चलने डिया यार का मतलब होता है डायरेक्टरी यह यह क्या करता है यह भी आपको आपकी लोकेशन में जो भी फाइल्स और फोल्डर्स होंगे उन्हें दिखाएगा YANI कि समस जो काम कर रहा था वही काम कर रहा था वही काम डिया यार भी करता है अब अगर आपको इक फोल्डर बनाना है तो आप आप J-DIr का यूजग सकते हो एम के डिया ये कम होता है मेक डायरेक्टरी यानि की एक डायरेक्टरी बना दू क्या करेगा priorit advocating यानि कि directory याक फिर पोल्डर बनाएगा है के ह crew करें तो in आधरेक्टरी यह फॉल्डर को बरक्री करना तो ऑनके डीयर का यूज कर अब की नाम का तो मफ़ल लिखेंगे अंप फोल्डर का नामों बेंड तो फोल्डर बन जाएग मुए अ Tapis CP, CP का मतलब होता है Copy, ठीक है? तो किसी भी file या folder को अगर आपको Copy करना होगा, तो आप CP का यूज़ करते हो Similarly, MV अगर आपको file को Move करना हो, तो आप MV का यूज़ करते हो इसके बाद आता है RM, RM का मतलब होता है Remove, किसी file को आपको delete करना चाहते हो Remove करना चाहते हो, या किसी folder को Remove करना चाहते हो, तो आप RM का यूज़ कर सकते हो अच्छा है, जो मैं पेन से लिखाना हूँ दिख रहा है आप लोगों को proper, red वाला Black color का यूज़ करो अब देखो, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि Linux को जब आप चालू करोगे ना तो आप एक नॉर्मल यूज़र रहते हो, है ना, नॉर्मल यूज़र रहते हो और आपको एक root यूज़र बनना है यानि कि आपको एक super user बनना है तो आप क्या करोगे आप लिखोगे sudo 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 su का मतलब होता है sudo का मतलब होता है do command का हम यूज़ क्यों करते है किसी भी file का content देखने के hello world दिखना लग जाएगा अब windows के अंदर हमने देखा है कि जब हम edit करते है text को तो text editor का यूज़ करते हैं जिसका नाम है notepad और मैंने आपको बताया है कि Linux के पास हर वो software का alternative है तो जो notepad का alternative है हमारे Linux के अंदर उसका नाम है और भी आपको मिल जाएंगे editor वी मिल जाएंगे और भी बहुत सारे मिल जाएंगे फिलाला अब में अभी दो editor के बारे में बात करना है file editor एक है nano दूसरा है जी एडिट ठीक है अब देखो एक चीज़ और में बताया थी कि आपको जो आप अगर आप कोई भी files को download करते हो या अप कोई भी file को बनाते हो तिन टाइप की permission होती है हमारे पास byड़ेफोल्स कितनी permission रेती है हमारे फ Majesty पास कि एक रहती है दो रहती है को एक रहती है wind करने की Source, ठीक है और यृड करने की परमिसन है मालो मैंने कोई file download करी है मैंने कोई file बनाई मेरे पास तो उसे read करे में की permission है तो मैं अगर उस file को run कराना चाहता हूं या उस file के अंदा changes करना चाहता हूं तो मुझे permission तो पहले देनी पड़ेगी उस file को तो उस file को मैं कैसे permission दूँगा मैं permission दूँगा chmod की मदद से इसका मतलब होता है change mode change mode क्या करते है directory या फिर फाइल की अगर आपको permission देनी है कोई भी permission देनी हो या कोई भी permission उससे वापस लेनी हो ता आप chmod का use करते हो ठीक है chmod plus का sign के साथ आप permission दे सकते हो chmod minus के साथ आप permission ले सकते हो जो भी permission देनी होगी या जो भी permission लेनी होगी उसका character भी आपको साथ में लिखना पड़ेगा जैसे कि execute के लिए x read के लिए r write के लिए w तो plus x plus r plus w या फिर minus x minus r minus w ठीक है clear है यहां तक chmod permission देने और लेने के लिए यूज किया जाता है अगर आप permission देना चाहते है तो आपको प्लस लिखना पड़ता है अगर आप permission लेना चाहते है तो आपको आप character यूज करोगे वाला permission ले ली जाएगी या फिर assign कर दी जाएगी clear है फाइल भी आपकी रण नहीं होगे आप एक प्रोग्राम बना होगे प्रोग्राम नहीं होगा जब तक आप उसे execute की permission नहीं होगे तब क्या करोगे chmod plus x2 और इसके आगे हम फाइल का नाम दे देते है उससाइल का नाम दे देते हैं जिसे हमें permission अगाइन करनी है क्लियर अब देखो अब अलग अलग टाइप की programming languages होती है और अलग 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 टाइप के प्रोग्राम होते हैं आ एक छीज़प करना कि जो भी प्रोग्राम आप बनाते ओने उसका भी विंडोस का प्रोग्राम है तो उसके लाफ्ट में .exe रहे गा उसी तरीके से जो लिनक्स के अंदर जो लेंग्वेज यूज करी जाती है शेल प्रोग्रामिंग या फिर बेस्ट प्रोग्रामिंग उसका जो एक्स्टेंशन होता है वो होता है .sh जिसका मतलब यह है कि यह एक शेल फाईल है . लिनक्स के अंदर यूज करें जाने वाली फाईल है . लिनक्स के जो कमांड अभी हमने पड़े है यह भी शेल कमांड से अगर हम इन कमांड को यूज करके स्क्रोग्राम बना जाएगा ठीक है आगे चलके pen testing में शेल प्रोग्राम से बनाना सीखेंगे शेलाल के लिए जब बता रहा हूं तो मान लो एक शेल फाइल है आपने बनाई हो या हो सकता है आपने कहीं से download करी हो और आप उसे run कराना चाहते हो तो हम क्या करते हैं जो भी extension रहता है न हम उसके interpreter रन कराते हैं फाइल को interpreter क्या होता है उस फैल को प्रोग्राम को execute रगए और दो पाईकी फाइल है तो python interpreter से आप रन करा होगे तीक है उसी प्रकार से अगर शेल फाइल है तर आप क्या करोगे आप उसे dot flash से रन कराए अपर वसे बैस रन कराते है याopher आप उसे इस फाइल को अगर आपको execute कराना है तो आप dot slash लिखोगे dot slash करके file का नाम दे दोगे उस program का नाम file name dot sh या फिर best लिखके space दोगे और फिर उस file का नाम लिखके dot sh दोगे दोनों में difference इतना आएगा best अगर आप यूज़ करोगे तो आपको एक blank stress देना पड़ेगा dot slash का यूज़ करोगे तो आपको stress देने की ज़रूरत नहीं है अब आगे और देखते हैं देखो हमारे android की बात करें तो android के अंदर हमें एक play store मिलता है play store से क्या कर सकते है वह एक store है जहां से हम अलग अग अलग application फे डाउंडोड कर सकते है उसी प्रकार से Linux के अंदर भी एक play store है ठीक है उसका नाम है apt, apt का full form है advanced package tool, जैसे play store से हम tool download कर सकते हैं, software download कर सकते हैं, उसी प्रकार apt से भी हम software download कर सकते हैं, हमारे linux operating system के लिए, ठीक है, तो अगर मुझे उस play store को update करना है, देखो दो चीज़े होती हैं हमारे android बेभी, उस play store के भी update आती है, या फिर जो application से उनकी update आती है ये जैसे कि whatsapp, instagram इसकी, तो अगर मुझे play store को update करना है, तो मैं apt get update का use करता हूँ, और अगर मुझे जो software से application से, उन्हें अगर मुझे update करना है, तो मैं apt get upgrade का use करता हूँ, अपग्रेट क्या करेगा, सभी installed software को update कर देगा, और apt update क्या करेगा, package list यानि कि हमारे play store को update करेगा locations को update करेगा, ठीक है, अब मैंने आपको बताए कि ये जो apt है, ये software को download कर सकता है, यानि कि एक store है, play store की तरह, जहांसे आप download कर सकते हो, तो अगर मुझे किसी चीज को download करना पड़ेगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, apt install, और उस software का नाम लिखना पड़ेगा, for example, यहा लिखूँगा, apt get install, या apt install gedit लिखूँगा, इससे मुझे कोई browser open करके कहीं पर जाने की ज़रोत नी, बस मैं कमांड लिखूँगा, software download हो जाएगा, clear है, और भी तरीके होते हैं, download करने के, धीर धीर करके, हम उन अलग-अलग methods को समझेंगे, इस part में कोई भी doubt, वज के देँ, तो इस दिज़ नीजाँ कमांए, क्वशशफर दिज़ डाने, बसिझेंग अलग-जापा, जैंट रापने, जैंट होगपाई को घरने के, तुमाइएक सेड़िसे पर नीज्समानि कुछ लो फिर अपन क्लास से एंड करते है तो इस चीज को अच्छा से याद कर लेना आज काफी सारी चीज़े देखिए अपने कला अलग कमांड से देखिए और फाइल सेस्टम देखा इस अच्छा से क्लियर कर लेना फिर हम आगे कंटीन्यू करेंगे ठीक है नेक्स्ट एक दो क्लास में प्रेक्टिकल की तरब मूव कर जाएंगे तब तक आप लोगो कमांड याद होनी चाहिए कि क्लिसी कमांड क्या करती है वैसे प्रेटिस करके तो हम याद करी लेंगे लेकिन रिविजन करके रखना ठीक है गईस हां फूट प्रिंटिंग अपन देखेंगे जस्त यह लिनुक्स का पार्ट काता होगा तब हां लेप से कपके बाद